कॉंग्रेस सांसद और लीडर ओफ ओपोजिशन राहूल गांधी कुछ इस तरीके की बयान बाजी कर रहे हैं जो की लोगों को जोडने नहीं तोडने का काम कर रही है जी हाँ आपको बता दूं कि कुछ इस तरीके के बयान राहूल गांधी द्वारा दिये जा रहे हैं विभाजन कारी बयान वो दे रहे हैं जिसकी वज़े से जमुकश्मीर की जनता और साथ ही साथ पूरे भारतवर्ष की जनता है उनमें काफी रोश देखने को मिल रहा है जहाँ पर उन्हें ने लगातार जमुकश्मीर के लोगों को बांटने का प्रयास किया पूरे भारतवर्ष को बांटने का प्रयास किया अब वो देश की सबसे बड़ी संस्था भारते रेलवे के करमचारियों को भी बांटने का प्रयास कर रही है एक ट्राक्मैन को महादलित करार दिया गया जिसकी वजह से लोगों में काफी ज़्यादा रोश देखने को मिल रहा है वही पर जमुकश्मीर विधानसबा के चुनाव को लेकर वो इलेक्शन केंपेंग करने के लिए जमुकश्मीर पहुंचे थे अब राहुल गांधी की बात करेंगे बात तो वो करते है कि मुहबब जो है उसकी दुकान खोली जाए नफरत खतम की जाए लेकिन इस मुहबब की दुकान में वो समान कौन सा बेच रहे है समान जो है वो लोगों को बांटने का समान बेशते नजर आ रहे हैं जिसकी वज़े से पूरे भारत वर्ष की लोग काफी जादा सकते में हैं और उनमें रोश देखने को मिल रहा है